फ्रेंड्स, आज का जो हम केक लाए हैं वो Cranberry और Orange cake है, जिसके अंदर कि हम लोग Cranberry का यूज़ देख रहे होंगे आपके हमने बहुत ही अच्छा किया है। देखिए फ्रेंड्स, Cranberry जो होती है एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और बहुत ही टेस्टी होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। ये हमने लिया है मैदा। अच्छा फ्रेंड्स, एक बात और, जो जो चीज़ें मैं ले रही हूँ वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देंगे कि कितना कितना मैंने मेजरमेंट करके लिया है। Baking Powder, Baking soda और सॉल्ट लिया है, पिंक सॉल्ट। इसको हम लोग देखिए, मैं हमेशा कहती हूँ कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमें छान लेनी चाहिए। साथ ही में है ये शुगर पाउडर। सभी चीज़ों को हम लोग अच्छी तरीके से छान लेंगे ताकि इसमें से जो भी इम्प्योरिटीज़ हों वो निकल जाएं। ये हमारा मुद्दा होता है इसको छानने का। और साथ ही में इसका मकसद ये होता है कि स्पॉन्जीनेस इसकी अच्छी आए, टेक्सचर अच्छा आए। बस इसी को सभी को जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उन्हें छान लेंगे। और जो हमारी क्रैनबेरीज़ है इनको मैंने साफ़ करके छोटे टुकड़ों में काट लिया था और इसी मिक्सचर में से टू टी स्पून मैंने जो लिया है मिक्सचर वो इसके अंदर डाल दिया है ताकि हमारे सिंक ना हो या इसके नीचे मतलब केक के नीचे बैठे ना Cranberry. इसका ये मोटिव होता है। अब क्या है, आ, इसके अंदर हम लोग डाल देंगे। अब वेट इंग्रेडिएंट्स की बारी आती है। Cranberry भी साइड में रख दी है। ये ले ली है दही। दही आप देखिए फ्रेंड्स, मैंने कम पानी वाला लिया है, पानी का आप कम यूज़ कीजिए। और ये है ऑयल, क्योंकि अगर पानी आप वैसा लेंगे ना, दही वाला पानी या पानी वाला दही लेंगे तो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली हो जाएगी। आप हमेशा पूछते थे फ्रेंड्स ये Vanilla Essence मैं कौन सा यूज़ करती हूँ। ये मैंने लिया है ओशो का वेनीला, फ्रेंच वेनीला है ये। ये अमेज़ोन से आराम से मिल जाएगा। और इसके हम लोग चंक्स ये जो होते हैं ऑरेंज के जेस्ट बोलते हैं जिसे, वो आप डाल सकते हैं। ऑरेंज ना हो तो आप लेमन भी डाल देंगे, बट फिर जो नाम है केक का वो Cranberry एंड लेमन केक हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें लेमन का यूज़ करेंगे, ऑरेंज का करेंगे तो Orange cake हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसका जो जेस्ट का टेस्ट आता है ना बीच बीच में, वो बड़ा ही टेस्टी लगता है। बस ये है कि मैं आपको बता रही हूँ कि जिसके पास ऑरेंज नहीं है तो वो लेमन जेस्ट भी डाल सकता है। बस इसको डालकर आप हल्का सा एक मिक्स कीजिए। अब देखिए मेरा जो दही है वो बहुत ही अच्छा था, मतलब ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा था। तो मैंने इसी के अंदर पूरा मिक्स को अच्छी तरह हल्के हाथों से मिक्स किया है। मिक्स करते करते ही बहुत ही अच्छा एक मिक्सचर बन जाएगा। ये देखिए, अब साथ ही में डाल देंगे हम सारी ये Cranberry. ऑरेंज की हमने जस्ट यूज़ किया है और Cranberry यूज़ किया है। क्रैनबेरीज ना हो आपके पास तो <clears throat> ब्लूबेरीज आती हैं जो केन वाली या फिर ड्राई वाली, या वो भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मेरे पास फ्रेंड ये जो आ, मेरे पास काफ़ी आए थे ऑर्डर क्रिसमस पर, तो मेरे पास ये थोड़ा ड्राई Cranberry बच गया था, क्योंकि काफ़ी सारे हम लोगों ने आ, कि बहुत ही तरीके के हमने ड्राई फ्रूट केक बनाए थे, तो बच गया था ये थोड़ा सा, तो इसलिए मैंने Cranberry इसमें यूज़ कर लिया। अब क्या करना है फ्रेंड्स, अपना जो ये टीन हमने रेडी किया हुआ था बटर पेपर लगाकर, उसके अंदर बस डाल देंगे। डालने के बाद सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात ये होती है फ्रेंड्स, मैं आपको साथ में बताते हुए सारी बात चल रही हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए जो टी टाइम केक्स होते हैं ना छोटे छोटे, ये इन दिनों में बहुत ही मतलब इन दिनों क्या मतलब हमेशा हमेशा ये आपको क्या है कि अवेलेबल रहना चाहिए। मेरे घर में तो चौबीसों घंटे मतलब बारह महीने ये रेडी रहते हैं केक। क्यों कोई ना कोई आते हैं तो कहते हैं भाई आप तो केक बनाती हो तो टी टाइम केक तो आपके यहाँ रेडी होंगे। बस केक के अंदर से ये पहले आप जो होती हैं एयर बबल्स वो निकाल दीजिए, फिर मैं हमेशा की तरह आपको गैस पर ही करना सिखाती हूँ बेक कैसे करते हैं। हमें thirty five to forty minutes लगे और दबा दबा के मैंने चेक किया कि हमारा जो है कहीं से एयर पास तो नहीं हो रही, तो बिल्कुल नहीं हुई। पैंतीस चालीस मिनट लगे, हमारा जो केक है वो बेक हो गया था। जहाँ से मुझे गीला लग रहा था ना फ्रेंड्स, वहाँ से मैंने चेक किया, बट पूरा हमारा केक अच्छी तरह बेक हो गया था। देखिए केक कितना सुपर्ब बना है। और जिसका प्रॉब्लम आ रही हो, दही गाढ़ी हो, तो वो दूध भी फ्रेंड्स एक दो टेबल स्पून डाल के अपना बैटर ठीक कर सकता है। ये हमारा परफेक्ट सा टी टाइम केक बन गया है, cranberry and orange cake. Friends देखिए, आप हमेशा अपने घर में कुछ ना कुछ, जैसे नमकीन बिस्किट तो एक पुरानी सी प्रथा हो गई है, आप है ना टी टाइम केक्स भी बना के रखिए स्लाइस में चाय के साथ शाम को, या कोई भी आपके गेस्ट आते हैं तो इस तरीके से सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा लगता है, आपकी तारीफ़ होगी, आपको सब लोग कहेंगे भाई आपके टी टाइम केक्स भी बहुत टेस्टी होते हैं। तो आप मुझे बताइए आपको कैसी लगी ये recipes. Thank you guys, thanks for watching, bye bye and take care. मुझे बताइएगा आपको कैसे लगे।